सार्यानू नमस्ते, साड़े इंजीनिरिंग ड्राइंग अते कंप्यूटर ग्राफिकस ते ने पटल ओनलाइन सर्टिफिकेशन कोर्सां विच स्वागत है असी और्थोग्राफिक प्रोजेक्शन्स पाग दो ते मोड्यूल नमबर चार, लेक्चर नमबर बत्तीनू कवर कर रहे हां अर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन्स पाग दो विच असी मुख तोर ते पोइंट प्रोजेक्शन्स, लाइन प्रोजेक्शन कवर कर रहे हां अते लाइना असल विच होरीजोंटल पलेन, अते वर्टीकल पलेन उत्ते के में दिखाई दिन्दिया हान, जेकर ओ पलेन दे पैरलल हान, जेकर ओ पलेन दे परपैंडीक्यूलर हान, अते ओ, पलेन नाल इनकलाइन धान एक इसे वी इंजीनियरिंग ड्राइंग लई, बेसिक कंस्ट्रक्शन है, आओ असी उस मोड्यूल ते चलिए, पिछली कलास विच एहना अर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन्स, विच, असी एक लाइन दे वक वक प्रकार दे प्रोजेक्शन्स बारे सिख्या है, उदारन लई, एक लाइन, जो होरिजोंटल पलेन उत्ते, अते उस वर्टिकल सरफेस उत्ते परपेंडीकूलर है के असल विच, प्रोजेक्शन्स दे रूप विच के में आउंदा है, उदारन लई, एक लाइन, जे ए होरिजोंटल पलेन दे परपेंडीकूलर है, होरिजोंटल पलेन ते इस पूरी लाइन दा प्रोजेक्शन एक डोट, पोइंट होवेगा, जिते इस लाइन दा ए प्रोजेक्शन है, जो उस वर्टीकल पलेन दे पैरलल है, असी इसनों एक ट्रू लैंथ लाइन दे रूप विच देखांगे, क्योंकि इस दी ए बी लाइन, है अते इस केस लई वर्टीकल पलेन उते इस दा प्रोजेक्शन ट्रू लैंथ बन जान्दा है, होरिजोंटल पलेन उते एक पोइंट बन जान्दा है, अते साड़ा नोटेशन, वड़े अक्खर विच है, ट्रू लाइन आते, प्रोजेक्शन्स लई वड़े अखर हान जेकर ए होरिजोंटल पलेन ते है, ए छोटे अखर होंगे, जेकर ए वर्टीकल पलेन ते डैश जा प्राइम वाले छोटे अखर होंगे इसे तरह, असी एक लाइन नू देखन दी कोशिश करदे हां जो horizontal plane अते vertical plane दोवादे parallel है, फिर ये सानू टॉप वियो जा horizontal plane ते अते, फरंट वियो जा vertical plane ते भी true length पर दान करदा है इस तो बाद असी इक लाइन नू देखन दी कोशिश करदे हां जो के horizontal plane नाल एक के inclination angle बना रही है जेकर असी इसनू horizontal plane नाल extend कर रहे हां ता एक angle theta बना रहा है पर इह लाइन vertical plane दे parallel है उस थिती विच टरू length फरंट वियो विच प्रोजेकट कीती गई है अते apparent length नू इस top वियो ते प्रोजेकट कीता जावेगा अते साधी arm notation है कोई वी लाइन horizontal plane दे नाल inclination angle बनाऊंदी है जिसनू 80 theta दुआरा दर्साउंदे हां एस standard notation है अते जेकर एह line vertical plane नाल angle बनाऊंदी है ता असी इसनू 5 कहन दे हां इस थिती विच एक line vertical plane 5 दे नाल inclination angle बनाऊंदी है true length 80 इसनू horizontal plane दे प्रोजेक्ट करके प्रापत करांगे projected length 80 इसनू vertical plane देखांगे आओ असी एक उदारन देखे शुरू करिए पहली उदारन एक point ए है जो horizontal plane तो भी है mm उपर है अते vertical plane दे फरंट विच ती है mm है फिर इस था projection बनाऊ आओ असी इस point ते विचार करिए पहले quadrant विच है जे कर अजिहा घुन्दा है ता असी विचार करिए कि ए vertical plane है अते ए horizontal plane है साड़ी लाइन जे कर कोई point है ता AHP तो विच मीटर उपर point है चलो इसनू कहिए horizontal plane अते ए vertical plane है ए पोईंट है आओ इसनू कहन दे हाँ AHP तो 20 mm उपर है जे कर असी ड्राइंग कर रहे हाँ ता ए vertical plane दे फरंट विच भी है मैम अते ती है मैम होवेगा ए ती है मैम हो सकदा है जे कर अजिहा है ता सानू projection लगाउने पहनगे जिस तरी के नाल असी इहना projections नू कर दे हाँ जाता आसी इत्वों देख सक दे हाँ जा आसी पासे तो देख सक दे हाँ ए इस गल ते निर्बर करदा है के आसी इस चितर नू बनाउन लई किस विव तो देखन दी कोशिश कर रहे हाँ पहली गल ए है कि इस वर्टीकल पलेन ते हमेशा एक वर्टीकल पलेन खिचो आओ इसनू X-axis, Y-axis दा नाम दे ये ता कि X-axis, Y-axis इस पोईंट दे ओरिजिन विचो लंगदा है इस पोईंट नू वर्टीकल पलेन उते प्रोजेक्ट करोता जो इसनू A- अते, इसनू नोट करो जेकर साड़े कोल है ता ए, V-M-M होवेगा क्योंकि ए ओ लेंथ है जो असी देखन जा रहे हा होने थे उस पलेनू ते प्रोजेक्ट करो फिर होरिजोंटल पलेनू कड़ी दिशाविच 90 डिगरी कुमाओ जेकर असी प्रोजेक्ट्शन बना रहे हा ता ए उसते चालदा है अते ओ है थे किते A होवेगा A- लेंथ T- है मैम होवेगी इस तरीके नाल असी कंस्टरकस्ट कर दे हा आओ असी सल्यूशन नू वेखिए चीज नू बनाऊन दा असान तरीका A है कि साढ़े कोल पोईंट A है वी लेंथ दा सिद्धा अग्गे प्रोजेक्शन कीता जान्दा है इक वार A हो जान्दा है असी होरिजोंटल पलेन ते परजेक्ट कीता आते फिर इस मूल दी वर्तो करके उस रेडियस दे नाल इसनू इस पोईंट ते ट्रांसफर करो जो कि इस पलेन नू 90 डिगरी द्वारा कु मौन दे समान है जे कर असी इस पासे दे दरिश्टो देख रहे हा ता एहना प्रोजेक्शन नू पढ़न ड्रा देखन दी कोशिश करो तरीका ए है कि साढ़े कोल ए एक्सिस वर्टीकल पलेन है आओ असी इस सेकस वाई को आडिनेटस ते विचार करिए शायद इस लोकेशन ते जो उस पलेन विच लांग रहे हान ए होरीजोंटल पलेन पोईंट है एक प्रोजेक्शन ए प्राइम पोईंट नू एक प्रोजेक्ट कहन दे हां एक वार जदो एस ओतों इस प्रोजेक्शन तक किता जानदा है ता उस रेडियस नू ट्रांसफर करके एक कैंगल 90 डिगरी बनाव इस लिए असी ए प्रापत कर सक दे हां एस टैप है कि सानू की करना है आओ असी शीट ते देखिए कि इस नू किमे बनाया जावे सब तो पहला शीट ते एक लाइन खिचो एक होरीजोंटल पलेन अते एक वर्टीकल पलेन बनाओ एह वर्टीकल पलेन है आओ असी मारक करन्दी वर्टों करिए के एक वर्टीकल पलेन है अते एक खोरीजोंटल पलेन है सानू पहला पोईंटे नू प्रोजेकट करना होवेगा जो कि ती ही यूनिट इक दो तिन यूनिट है किते दस भी ती ही थे अते उपर भी यूनिटा दा मतलब है एक दो एकाईया इसलेई ए पोईंटे कैपिटल ए होना चाहिदा है असी इसनू हेठा प्रोजेकट करना है पहला असी इसनू हमेशा वर्टीकल पलेन ते प्रोजेकट कर दे हां क्योंकि ये करना असान कम है इत्थे प्रोजेकट करो इससे तरह इसनू होरीजोंटल ते प्रोजेकट करो जो भी चीज असी प्रोजेक्ट कीती है असी उस पोईंटे प्राइम नूँ वर्टीकल पलेन ते प्रोजेक्ट कीता है हुने इस लेंथ नूँ ट्रांसफर करनले इसाड़े कमपास दी वर्तों करो इस प्रोजेक्टड नूँ इत्थों तक ट्रांसफर करो ता जो वेव असी एक कार्क बना के ट्रांसफर कर दे हां जदों असी इस पोईंट नूँ एक कहन दे हां हुने इहना लाइना नूँ डार्क करो अते फिर वी ही यूनिट होन गे अते ती ही यूनिट होन गे इस तरह आसी पहले कोड्रेंट विच एक पोईंट नूँ प्रोजेक्ट कर दे हां आओ असी एक सवाल पुछिए जे करो ही पोईंट है शायद जे ए तीजे कोड्रेंट विच है इहना प्रोजेक्शन्स नूँ किमे बनावना है आओ एक कोडारन नूँ वेखिए पहली प्रोब्लम ए पहले कोड्रेंट विच है दूजा सवाल जो असी पुछन जा रहे हैं तीजे कोड्रेंट विच एक पोईंट भी है जो कि कुछ अजेहा है जिमे के होरीजोंटल पलेन तो हेठा चाली एम एम पंजा एम एम उपर वर्टीकल पलेन दे फरंट विच है एक सवाल पुछन वर्गा है जेकर साढ़े कोल ए तीजा कोड्रेंट विच है ता किते पोईंट भी मौजूद है जो कि होरीजोंटल पलेन तो चाली एम एम हेठा है क्योंकि ए होरीजोंटल पलेन चाली एम एम हेठा है अते वर्टीकल पलेन दे फरंट विच ए फरंट विच जान पिछले पासे वर्टीकल पलेन है जिस तरीके नाल असी इसनु देख दे हां इसलिए ये पंजा एम एम है जेकर ए पंजा एम एम हैता वर्टिकल, पलेन होरीजोंटल पलेन उत्ते इस पोइंट बी, दा प्रोजेक्शन की होवेगा, होर उदेश है के असी अपनी आखरी चीज नूँ याद करना है, सानू इस पोइंट नूँ सिद्धे तौर ते वर्टिकल पलेन ते पर जैकट करना पैंदा है, जित्थे ए हेठा जान्दा है, पर होरीजोंटल चीज जिस तरह आसी इसनू तीजे कोडरेंट लई कार देहां, हमेशा कडिदी दिशा विच, 90 डिगरी होना चाहिदा है, सब त तो पहला उते प्रोजैकट करो, अते फिर इसनू रेडियस कुम्मा के उते ट्रांसफर करो, उते साधे कोल एह भी, खोवेगा उते साधे कोल भी, खोवेगा एह उपर अते हेठले सविचा विच आउन्दा है, आओ, असी उस प्रोब्लम, नू वेखिये ता भी पोइंट, चाली एम एम हेठा आते पंजा, एम एम वर्टिकल पलेंदे फरंट विच है, इसलिए पंजा मिलिमीटर, एक है आते चाली मिलिमीटर, जीरो, वी ती चाली इथे किते, है ता मानलो की साधा पोइंट भी, उते तीजे कोवाड्रेंट विच है, गुण सानू इह प्रोजेक्ट करना पएगा, ता कि साधा पोइंट भी, इस स्थान ते आवे, इसनू असी होरिजोंटल पलें ते, बी पराइम, कहन दे हा, असी पहला इसनू होरिजोंटल पलें, विच प्रोजेक्ट कर दे हा, फिर एक आर्क बनाऊंदे हा, इस पोइंट नू नब्बे डिगरी तक कुम्मोंदे हा, इक वार जदो, असी इस पोइंट, नू कुम्मोंदे हा ता इस पोइंट बीते अग्गे वद्दा है, अते एक, बी प्राइम पोइंट, है ए पहले कुआड्रेंट विच है, टॉप विव हेठा होवेगा आते, फरंट विव, टॉप ते है, इसलिए इस पोइंट दे संबंद विच असी हमेशा कहन दे हां के ए हेठा है, जा इस दे नाल टॉप विच है, जेकर ए तीजे कुआड्रेंट विच है, ता ओ फलिप कार जानगे, तुसी जो प्रापत करन जा रहे हो ओ है, टॉप विव, टॉप फरंट विव, क्योंकि ए हो तरीका है जिस तरह आसी चीजा नूँ बनावना है, जेकर एह दूजे कुआड्रेंट विच है, ता आसी ए प्रोजेकट कार दे हां के जेकर एह दूजे कुआड्रेंट विच है, असी तुरंत इस पोईंट नूँ वर्टीकल पलेन, होरिजोंटल पलेन, उथ ते प्रोजेकट करांगे या ते फिर इस नूँ 90 डिगरी, कुमा जैकट करो, इसनु कड़ीदी दिशाविच 90 डिगरी कुम्माओ, ए पलेन ते इक पोईंट दे इस फरंट वियो अते टॉप वियो नू बनाऊन दा तरीका है, आओ असी उस, हल, नू वेखिये जो तुसी उत्थे देख दे हो, जदो पोईंट पहले, कोहाड्रेंट विच हु टॉप लेवल, अते ए हेठा है, ए फरंट वियो है, अते ए पहले, कोहाड्रेंट विच एक पोईंट लेई, टॉप है, असी जिना स्टैप दी पालना कीती है, ओ है, सब तो पहला एक रेफ्रेंस लाइन XY खिचनी पवेगी, ए XY लाइन, है फिर, XY तो, वीह मिलीमीटर दी दूरी ते एक पोईंट नूँ ए प्राइम मारक करो, पोईंट ए 80, वीह मिलीमीटर वर्टीकल पलेन ते पर जैकट कीता है, इस लए वीह, मिलीमीटर दी उचाई ते, असी XY दे उपपर ए प्राइम मारक कर दे हा, असी पहले क्वाडरेंट विच हा, फिर इस पोईंट तो XY तक एक प्रपैंडिक्यूलर लाइन खिचो, अते इस दे, हेठा, ती मिलीमीटर दी दूरी ते टॉप विउनू मारक करो, इक वार जदों असी इसनू पूरा कर लेन दे हा, अता ए प्राइम फरंट विउ है, ए टॉप विउ प्रापत होवेगा, आओ हुन अगला सवाल पुछिए, इक पोईंट डी, खोरीजोंटल पलेन देवी, एम एम हेठा आते, वर्टीकल पलेन देती, एम एम फरंट विच है, इस दे प्रोजेक्शन्स बनाओ, की तुसी अंदाजा लगा सकदे हो, की इस पोईंट नू किमें बनाओना है, सब तो पहला सानू एक सकेमेटिक बनाओना पैंदा है, जिमें की, एह वर्टीकल पलेन है, अथे एह होरीजोंटल पलेन है, उथे एक पोईंट डी, वी, एम, एम हेठा होरीजोंटल पलेन, वर्टीकल पलेन है, V M M हेठा दा मतलब है कि किते थे अटे T M M वर्टिकल दे फरंट विच इसलए V M M उथे किते हेठा जान दा है अटे A V P दे फरंट विच T M M है जेकर मैं वर्टिकल पलें तो माप रहा हां ता ए ती होवेगा जेकर असी horizontal plane तो माप रहे हां जो भी होवेगा तो हड़ा point D, चौथे quadrant ते है हालांकि असी पहले quadrant तो projection लगाउना चाहांगे जो point चौथे quadrant विच है कि असी first angle projection तकनीक द्वारा दर्सावना है जेकर अजहा है ता असी इस point नू वर्टिकल plane ते project करन जा रहे हां किते उत्थे असी horizontal plane उत्थे D, प्राइम प्रापत करांगे D नू करो फिर इस radius D वर्टो करो उसनू हेठा ट्रांसफर करो ओ point D साढ़े कोल होवेगा इसलिए reference line तो ए ओ तरीका है जिस्दा अरथ है इस्दा मतलब है कि जेकर असी एक projection खिच रहे हां ता मान लो कि सब तो पहला horizontal plane तो 3 mm दी दूरी ते इस ते हेठा xy line लोकेट करो D प्राइम V mm है ता V mm हेठा लोकेट करो फिर इसनू टॉप ते तीह दूरी ते प्रोजेक्ट करो जो साढ़े कोल होवेगी इसलिए origin तो इथे किते 3 mm वरगी कोई चीज बनाओ फिर इसनू radius द्वारा ट्रांसफर करो A D होवेगा आओ असी अपनी ड्राइंग शीट उत्ते हाल वेखिए सब तो पहला सानू xy line बनाओनी पैनी है इस दा नाम x-axis y-axis रखो इथे किते origin होवेगा इसनू ओचुनो फोने इस perpendicular line ते एक perpendicular line खिचो जो वसी करना है ओ है point D horizontal plane तो हेठा V millimeter है इस दा मतलब है कि जे कर असी उस V millimeter नू V millimeter दी दूरी ते vertical plane ते project कार रहे हा ता आसी इस front view नू मारक करांगे इसलए V millimeter एओ point है जिते साढ़े call D dash होवेगा क्योंकि एक projection है अते ए point भी पी दे फरंट विच ती है मैम है ता ती है मैम उथे किते project पर असी इसनू पहले एंगल प्रोजेक्शन विच ट्रांसफर करना चाओं दे हा इस दा अरत है radius low इस point नू मारक करो इसनू arc द्वारा ट्रांसफर करो जे कर असी एक कर रहे हा कि ए होना दे नाम नू काट दिन्दा है ता point D फून तो हाड़ी लाइन ए होवेगी ए वर्टीकल पलेन है front view एक front view होवेगा अते इस length दा एक top view होवेगा जो असी देखन जा रहे हां origin तो लेके D point तक अते front view origin तो लेके D point तक सारे तरीके नाल होवेगा ए ओरीजिन है सानू इसनू काल करन देखिए इसलिए जिमे के मेंदस्या है के थे ओ प्रोजेकेट हुंदेहान सिद्धे तौर ते A prime D prime नू D prime मन्या जान्दा है अते D छोटा D है इक पर जेकेट कीता गया है साढ़े कोल ए रोटेशन द्वारा इस point तक प्रापत होवेगा A D prime अते D खोना चाहिदा है आओ ड्राइंग शीट ते अपने हाल नू वेखिए इथे असी सिरफ डाइमेंशन नू मारक करना है जिमें के एह लाइन तीह मिलीमिटर होवेगी तुसी एरो द्वारा डबल एरोज दी वर्तों कर दे हो अते A V मिलीमिटर होवेगा A V मिलीमिटर होवेगा आउ असी नमी उदारन लई मूव करिए आउ एक सवाल पुछिए के एक पॉइंटे है जो होरिजोंटल पलेन तो V मिलीमिटर उपपर है आउ असी नमी चुनिए एक पाग जित्थे तिन पाग हान पहला पाग एक पॉइंट है एक होरिजोंटल पलेन उपपर V म म अते वर्टीकल पलेन दे पंजी एम एम पिछे है जेकर अजेहा हुंदा है तांकि असी इस पोइंटे दे प्रोजेक्शन बना सकदे हाँ अग्गे सानू की करना चाहिदा है केक वर्टीकल पलेन बना के शायदे खोरिजोंटल पलेन हो सकदा है होन साडे कोल जो पोइंट है ओ वी तो उपपर होरिजोंटल पलेन तो V मिलिमीटर उपपर है एह थे हो सकदा है एह उथे हो सकदा है पर ए वर्टीकल पलेन तो पंजी मिलिमीटर पिछे है वर्टीकल पलेन दिफरंट विच ए है आओ इसनू अग्गे करिए अते ए पिछे है जेकर ए केस है ता पोइंटे ए थे किते होवेगा आओ पोइंटे नू काल करिए जो एच पीतो V मिलिमीटर उपर V पीतो पंजी मिलिमीटर पिछे है असी की करना है फसे टैंगल प्रोजेक्शन तकनीक दी वर्टों करके इस पोइंट दा फरंट विउ अते टॉप विउ परापत करना है इस तो असी हमेशा इस पोइंट नू सिद्धे तौर ते वर्टीकल पलेन ते प्रोजेक्ट करना है उस पोइंट नू ए पराइम दे तौर ते नोट करो फिर इस पोइंट नू होरिजोंटल पलेन ते प्रोजेक्ट करो फिर इस नू 90 डिगरी कुम्माओ ता होरिजोंटल पलेन नू 90 डिगरी कुम्माओ उस पोईंट नूँ ए मारक करो क्योंकि ए दूरी पंजीवी पीदे पिछे तों भी है इसलई पोईंट ए सारे तरीके नाल उपर आउंदा है क्योंकि पंजी मिलीमीटर असी इसनू उपरी दिशा विच ट्रांसफर कर रहे हां अते वी ए है तांके पंजी पोईंट जदों असी इसनू नब्बे डिगरी द्वारा को मौंदे हां तां ए हमेशा उपर जान्दा है आओ इसनू शीट ते बनाईए कुछ अजेहा हो सकदा है के असी इस तरीके नाल वर्टीकल पलेन नूँ खिचिये इस दा नाम देओ एह वर्टीकल पलेन है एह एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है अते सब तो पहला सानू एक करना है के इस पोईंट नू वी मिलीमीटर द्वारा वर्टीकल पलेन दे सामने पर जैक्ट करना है इसले वी मिलिमीटर, उत्थे किते, इसनु ए पराइम कहन दे हां, अते वी पी दे, पंजी एम एम ए पोइंट हो सक्दा है, उस पोइंट नू उत्थे किते, ट्रांसफर कर दे वे, आओ उस पोइंट नू कहन दे हां ए, डाइमेंशनिक दी हमेशा लोड हुन दी है, अते असी इस पासे, की कर सक्दे हां, आओ असी इसनु इसनु, वर्टीकल लाइना, पंजी, बना देए अते, वी, खोवेगी जो के पहला हिस्सा है, आओ असी दुजे, पाग पोइंट बी, पंजी एम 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 एच पी तो हेठा, अते वी पी पिछे वी हैम एम दे दुजे पाग ते अग्गे वदी ये तावी पी दे पिछे, ए हेठा है, पोइंट बी उत्थे किते होना चाहिदा है, फिर सब तो पहला इस पोइंट बी नू वर्टीकल पलेन ते प्रोजेक्ट करो, खोर उदेश असी की करना है, हेठा, पंजी एम, एम है, कुझ गैप छड़ो, अते जेकर असी शीट नू देख रहे हां ता किसे भी कंस्ट्रक्शन लेग कट्टो काटती, मिली मीटर दा अंतर दित्ता जाना चाहिदा है, प्रोजेक्टर सी, जे अजेहा है ता प्रोजेक्टर तो, ती हैम एम मैंनू देना पएगा, अते अग्गे जा, केस नू, पंजी एम एम तो हेठा बनाओ, किते एथे पंजी, एम एम हेठा एक पोईंट दा निशान लगाओ, इसनू ए बी पराइम, काल करो एहना लाइना नू जोडो, ए फरंट व्यो है, ए बी पराइम है, फिर भी पी दे पिछे वी हैम एम वी हैम एम पिछे किते लोकेट करो, क्योंकि ए तीजा को आड्रेंट है अते जो असी असल विच प्रोजेक्ट करना चाओं दे हाँ, ओ ए है इस पोईंट, बी नू होरीजोंटल पले नू उत्ते कुम्माओ, जे कर असी अजेहा कर रहे हाँ, ता ए, इस नू नब्बे डिगरी ते किते प्रोजेक्ट करेगा, साड़ा पोईंट किते ना किते होवेगा, आओ असी उस पोईंट नू जोडिये, इस पोईंट, पोईंट सी, HP तो MM, हेठा आते वी पीदे 3 MM फरंट विच है, पोईंट सी नू सब तो पहला हेठा किते लबबो, पर वी पीदे फरंट दा मतलब ए थे है, सी पोईंट हो थे है, असी इस सी पोईंट नू प्रोजेक्ट किमे, करांगे किमें बनावांगे अते इस होरीजोंटल पलेननू 90 डिगरी तक कुम्मावांगे अजेहा करनली असी दुबारा एक करना है कि इस लाइन ते किते वी प्रोजेक्टरा दे विचकार 3 mm दा गैप छड़ देो साड़े को ले प्रोजेकशन होनगे इसनू H पीतो V mm हेठा वर्टीकल पलेन दे रूप विच नाम देो इक पोईंटनू मारक करो उसनू जोडो उस पोईंटनू C प्राइम वजो नाम देो अते एह वी पी देती है मैम फरंट विच है इसले वर्टीकल पलेन दे फरंट विच जो कि असी इसनू इत्थे वी नोट कार सकदे हा जेकर एह वर्टीकल पलेन देती है मिलिमीटर फरंट विच है अते इसनू 90 डिगरी कुम्माओ उस पलेन ते फिर साढ़े कोल C पोईंट वी होवेगा इक वार एह हो जान ते असी हमेशा इस नू V हैम एम हेठा डाइमेंशन बना सकदे हा अते ए ती मिलिमीटर इस तरीक के नाल असी लाइना दे प्रोजेक अशना नू बनाऊंदे हा अपने सल्यूशन दी जाज कार दे हा कि एकस वाई लाइन दे उपर एक पासे दो में पोईंटे प्राइमे हान जेकर पॉइंट भी होरीजोंटल पलें तो पंजी एम एम हेठा वी पी दे वी हैम एम पिछे है ता सल्यूशन भी होवेगा अते भी प्राइम उलट पासे होवेगा इसे तरह पोईंट सी लई हच पी दे हेठा वी पी दे फरंट विच दो में पोईंट इक पासे हन पार एकस वाई लाइन तो हेठा है असल हाल नाल अपने हाल दी जांच करो अगली कलास विच असी एहना हल दिया तक्नीका बारे हूर जानांगे तो हड़ा बहुत बहुत तन्वाद